इसको बोलते हैं चुनावी मयूर नृत्य। इसको बोलते हैं चुनावी मयूर नृत्य।
हम्म
जैसे जब मेघ आते हैं ना तो मयूर जो है अपने पंख फड़फड़ा के सारे रंग दिखाते हुए नृत्य करते हैं।
हम्म
ये नेताओं के लिए अब सावन का सीजन आ गया है।
हम्म
अब ये नेताओं का मयूर नृत्य हो रहा है। ये तरह तरह के इनके रंग बिरंगे जितने इनके पंख है ना, ये सब फैलाएँगे।
हम्म। चलिए ममता मम
लेकिन ये नेताओं का अपना एक पॉलिटिकल इकोनॉमिक्स होता है, नैन्सी, मैं आपको बताऊँ, जो
सर रोकना चाहूँगी मुख्तार अब्बास नकवी क्या कुछ है सुन लेते हैं। हाँ।
इन लोगों का घोषणा पत्र घोषणा पत्र न हो के अपने आप में, या ये लोग जो वर्बल वादे करते हैं चुनाव में, अपने आप में आप ये समझ लो कि सबसे बड़ा जो है भ्रष्टाचार का पुलिंदा होता है, ये घोषणा पत्र नहीं होता है, और मैं प्रूफ कर दूँगा।
हम्म हम्म।
पूछे कैसे?
चलिए हमारे साथ जो है AK MISHRA जी भी हमारे साथ जुड़ चुके हैं और राजनीतिक विश्लेषक हैं, कई बातों को जमीनी स्तर पर उनको जानते हैं, इनको समझने की कोशिश हम उनके जरिए करेंगे। AK MISHRA जी, स्वागत है एफएम न्यूज पर आपका।
Thank you thank you Nancy.
जी, किस तरह से इसको लें? कांग्रेस पार्टी की ओर से प्रेस कॉन्फ्रेंस होती है, बड़ा जो उनका आ, कहेंगे कि कई जो लीडर्स हैं बड़े वो प्रेस कॉन्फ्रेंस में जुड़े होते हैं, राहुल गांधी सामने आते हैं, जन आवाज इसको घोषणा पत्र को नाम दिया गया है, हम निभाएँगे ये भी कह दिया गया, तो किस तरह से लें इसको?
देखिए नैन्सी, एक तो सबसे पहले मैं सबको बधाई देता हूँ और मैं इस चीज़ के लिए भी शुभकामनाएँ देता हूँ और खुशी जाहिर करता हूँ कि विपक्ष का मजबूत होना जरूरी है।
हम्म हम्म
ऐसा पहले लग रहा था कि जैसे विपक्ष बहुत ढीला है, अब की बार इन्होंने स्ट्रेटजी भी बहुत अच्छी बनाई है।
हम्म
ओवरऑल ये देखा जाए तो बीजेपी के लिए जितना आसान 2014 में था, भाई बीजेपी ने काम तो किया नहीं था क्योंकि 10 साल तक तो विपक्ष की सरकार थी, तो बिना आपने काम नहीं किया लेकिन फिर भी आपने चुनाव जीत लिया।
हाँ। हम्म
इसका मतलब है कि विपक्ष की या पूर्ववर्ती सरकारों की निंदा करके आपने वो चीजें जीती है और अपना एक घोषणा पत्र, अपना एक विजन रख करके, जिससे कि बहुत सारे लोग प्रभावित हुए थे।
ठीक है।
अब की बार विपक्ष कई बार हारने के बाद, चाहे यूपी रहा हो चाहे जो भी रहा हो, विपक्ष को बड़ी देर से समझ में आया कि कैसे मैनेज किया जाए बीजेपी को,
हम्म हम्म हम्म। चलिए, तो आप माने विपक्ष को देर में समझ में आया कि मैनेज किया जा, कैसे किया जाए और इसीलिए घोषणा पत्र जो है सामने लाया गया, कई रणनीति को लेकर रखा गया।
हाँ, कि अपनी रणनीति कैसी होनी चाहिए। अब
2014 का जो घोषणा पत्र है, 2019 का जो घोषणा पत्र है, बदलाव तो बहुत कुछ है, हालाँकि बहुत सी बातें कुछ वही है, लेकिन शब्दों का हेर फेर है, लेकिन अब की बार जो कॉन्फिडेंस दिखाई दे रहा है राहुल गांधी का, कुछ अलग ही दिखाई दे रहा है।
देखिए नैन्सी, मैं आपको बताऊं, अभी जैसे घोषणा पत्र लागू हुआ है तो कंपटीशन या मुकाबला तो कई लेवल पे होता है, जैसे party versus party, candidate versus candidate.
हम्म हाँ। हम्म
अब की बार एक खास चीज देखने को ये मिल रही है कि घोषणा पत्र वर्सेस घोषणा पत्र भी कंपटीशन हो रहा है, मुकाबला हो रहा है।
हाँ।
तो ये जो कांग्रेस ने घोषणा पत्र दिया है, ये मुकाबले वाला घोषणा पत्र है जो कि बीजेपी या उनके एलाइज के अगेंस्ट जो है इन लोगों का घोषणा पत्र है।
हम्म हम्म
और बहुत ही सूझबूझ, मतलब टिट फॉर टैट, मतलब लोहे को लोहा काटता है।
हम्म
देखिए, बीजेपी या सारी सरकारों ने, मैं बोलूँगा, ऐसे लॉलीपॉप टाइप के घोषणा पत्र ये लोग देते हैं।
हम्म।
रिकॉर्ड उठा के देखिए, जितना घोषणा पत्र देते हैं कितना पूरा हुआ सरकारें कोई भी रही हो।
हम्म।
बात मैं यहाँ निष्पक्ष कर रहा हूं, यहाँ टारगेट इस घोषणा पत्र से मुझे केवल दो दिखता है।
हम्म।
एक ये दिखता है कि जो बीजेपी के घोषणा पत्र होते हैं, बड़े लोक लुभावन वादे होते हैं जो इन्फ्लुएंस कर देते हैं वोटर को।
हम्म।
विपक्ष को ये लग रहा है कि उसी के टक्कर के वायदे आप भी करिए। देखिए वायदे कैसे हैं, कोई लॉन्ग टर्म प्रोजेक्ट का वायदा नहीं है कि हम पांच साल में ये सड़क बनाएंगे, है क्या इमीडिएट कैश, हम आ गए जी आपकी जेब में हम इतना डाल देंगे, जेब नहीं चलो बैंक अकाउंट में डाल देंगे।
हाँ। हाँ। तो ये बदला है, ये बदला है क्योंकि जो मोदी सरकार है उन्होंने भी कुछ ऐसे वादे कर दिए और जो दो दो हजार रुपए हैं वो सीधे अकाउंट में पहुंचा दिए, क्या उसका बदला है?
उस, उसका बदला नहीं बल्कि ये उस, उस, उसके ऊपर एक जबरदस्त प्रहार है। देखिए मैं ये बोलूं, मोदी सरकार ने पहले भी एक, ठीक है वो प्रॉमिस था कि नहीं था, मैं लीगल एस्पेक्ट में नहीं जाता हूं, लेकिन लोगों के दिमाग में एक कॉन्सेप्ट तो डाला था अठारह लाख रुपए वाला, हमें वो भी नहीं भूलना चाहिए।
ठीक है, हाँ। हम्म।
देखिए कैश या काइंड में, ये लोग कैश में क्यों दे रहे हैं? हम किसानों के कर्जे माफ कर देंगे, हम आपको दो हजार दे देंगे, हम आपको बारह हजार महीने दे देंगे।
हम्म। हम्म।
अगर सब फ्री में ही देना है तो आप ये सोचिए इकोनॉमी या जीडीपी का दो ढाई तीन परसेंट तो ऐसे ही चला जाएगा फ्री में।
हाँ।
कहां से इंप्लीमेंटेशन ये होगा? सब ये केवल दो महीने के लिए है।
तो उन्होंने कहा ना सिक्स परसेंट जो है हम जीडीपी का वो हम देंगे जन, जनता के लिए, ऐसा कैसे पॉसिबल है? शिक्षा के लिए जो है जीडीपी का सिक्स परसेंट दिया जाएगा पैसा।
नहीं नहीं, अब अब होगा ये मैं आपको बताता हूं।
हम्म।
जितने रेगुलर जो यानी योजना आयोग जैसी जो संस्थाएं होती हैं जो देश के अभूतपूर्व और लॉन्ग टर्म विजन को बनाती हैं और विकास करती हैं, जिसको बोलते हैं सस्टेनेबल ग्रोथ।
हम्म। हाँ। हम्म।
अगर इकोनॉमी के पैरामीटर या टर्मिनोलॉजी में देखा जाए, एक कंट्री का जो प्लान्ड और सस्टेनेबल ग्रोथ होता है, कोई प्लान्ड और सस्टेनेबल ग्रोथ इन्होंने नहीं बनाया है।
हम्म। हम्म।
सारी पार्टियों की मैं बात करता हूं, इन्होंने सिर्फ ये बनाया, भाई पैसा किसका है? राहुल गांधी या मोदी जी को, बीजेपी को, समाजवादी पार्टी को अपनी कमाई या अपनी जेब से देना है पैसा?
हम्म।
पैसा ये हमारा पैसा है, यानी जनता का पैसा उठा के, टैक्स का पैसा पैसा उठा करके हम ही लोगों को दे देंगे वापस। पहली चीज। दूसरी चीज ये है, पैसे की कमी और पड़ेगी तो पहुंच जाएंगे वर्ल्ड बैंक के पास, वहां से लोन लिया, वहां से लोन लिया।
ठीक है, ठीक है। नहीं, एक एक चीज और समझना चाहूंगी मैं, एक चीज और समझना चाहूंगी, द जो ये चैप्टर हम जो खोलते हुए नजर आ रही हैं इसमें सोशल इकोनॉमिक को लेकर समझें। टारगेट सीधा एक तरफ से दिखाई दे रहा है किसान, टारगेट दिखाई दे रहा है गरीब, यानी कि जो नब्ज है जिसको लेकर कहा जा रहा है कि भाई इस सरकार में गरीबी ज्यादा बढ़ी, यानी कि जब रोजगार ही नहीं है तो गरीबी को दूर कैसे करेंगे। दो नब्ज सबसे ज्यादा जो है सरकार की, क्या इसी को लेकर सिर्फ फोकस है? क्योंकि पिछले बार का जो मैं है मैनिफेस्टो वो देख पा रही हूँ, इसमें लेकर राइट टू हेल्थ को लेकर, राइट टू पेंशन को लेकर, राइट टू जो है dignity and human working condition को लेकर भी बात की गई है, एंटरप्रेन्योर को लेकर भी बात की गई है। जीडीपी का थ्री परसेंट जो है बताया जा रहा है कि जो एक्सपेंडिचर्स हैं इंक्रीजिंग एक्सपेंडिचर्स जो है हेल्थ को लेकर इसमें इंक्रीज किया जाएगा, इसका जिक्र किया गया है, जिसको सिक्स परसेंट अब करने की बात की गई है शिक्षा के क्षेत्र में। तो वो बातें अब कहाँ चली गई? अब सिर्फ वो बातें दिखाई दे रही हैं जिससे सीधा कंपटीशन बीजेपी से।
हाँ, मैं आपको बता रहा हूँ, आपने एक टर्म यूज किया है नैन्सी, सो, सोशल इकोनॉमिक्स।
हाँ। हाँ।
मैं बोलता हूं सोशल इकोनॉमिक्स का बेसिक फंडा या प्रिंसिपल ये नहीं होता है जो ये चुनावी वादे कर रहे हैं।
हाँ।
ये सोशल इकोनॉमिक्स नहीं है, ये पॉलिटिकल इकोनॉमिक्स है जो चुनाव के ठीक दो से तीन महीने पहले शुरू होता है।
हम्म।
यानी पहला चैप्टर आचार संहिता जब घोषित होती है तब पहला चैप्टर इसके पढ़ाते हैं, और लास्ट में जब चुनाव हो जाता है, लास्ट वोटिंग डे, उस दिन लास्ट चैप्टर इसका क्लोज हो जाता है।
ठीक है। हम्म।
उसके बाद पांच साल ये पॉलिटिकल इकोनॉमिक्स की कोई बात ही नहीं करता।
हाँ।
आप पहले भी देख लीजिए, हम ये कर देंगे वो कर देंगे, डॉलर ये हो जाएगा, रुपया वहां पहुंच जाएगा, ऐसे हो जाएगा, और यही चीज रिपीट हो रही है।
हम्म। हम्म। हम्म।
सिर्फ और सिर्फ इंस्टेंट जो गोल है, देखिए इन्फ्लुएंस करने का आप तरीका समझिए, आप कैश में देते हो, लोगों को लगता है अरे मेरे जेब में बारह हजार आ जाएंगे।
हाँ।
किसी इकोनॉमिस्ट को बैठा के आप पूछ लीजिए कि अगर जीडीपी का दो तीन परसेंट आप ऐसे ही फ्री में दे दे रहे हो तो बाकी के जो ग्रोथ प्लान है, रोड आप कैसे बनाओगे, एजुकेशन, मिलिट्री, डिफेंस, इंटरनेशनल जो होते हैं, इंपोर्ट एक्सपोर्ट, मैन्युफैक्चरिंग, सरकार के पास पचासों रिस्पॉन्सिबिलिटी होती है, उसमें प्रायोरिटी फ्री फ्री बीज देने को नहीं दी जाए।
हम्म। हम्म। हम्म।
किसी भी गवर्नमेंट को आप देख लीजिए, फ्री केवल उतना सपोर्ट करती है जो बहुत गरीब टाइप के बड़े नीडी हैं।
हम्म।
बाकी चीजें गवर्नमेंट का मेजर एक्सपेंडिचर होता है लॉन्ग, मैं एक वर्ड यूज कर रहा हूं, long term sustainable growth of country, जहां इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलप हो, सारी चीजें हो, फिर धीरे धीरे रुपया भी मजबूत होगा, इंटरनेशनल साख आपकी बढ़ेगी।
हम्म।
एक भी घोषणा में मुझे इनका ऐसा किसी भी पार्टी का नहीं दिख रहा है।
चलिए हमारे साथ जो है अमित गुरु,
बहुत जिसे कहते हैं ईमानदारी की पराकाष्ठा पे पहुंच के उसको पूरा करेंगे। हमारे पूर्व घोषणा पत्र की दो चार बातें मैं कह दूं समझ में आ जाएगा।
ये ईमानदारी चुनावों के दायरे में पत्नी कहाँ चली जाती है, जनता जो है इसका जवाब भी दे देती है।
लैपटॉप, लैपटॉप जैसी, एक सेकंड, एक सेकंड, एक सेकंड, एक सेकंड, नैन्सी जी, नैन्सी जी, थोड़ा सा धैर्य धीरे धरिए।
हाँ। हम्म। हाँ।
हमने लैपटॉप बांटने की बात कही जनता से, हमारे छात्रों से, हमने सत्रह लाख से ज्यादा लैपटॉप बांट के दिए। ये विश्व में किसी भी सरकार ने
और उसका बैग शिवाजी
उसका जो
अब तक नहीं कर पाए वाला
शिवाजी रेलवे
मकसद है उसका मकसद भी तो
काम है।
स्टेशन के बगल में मिल रहा
हमने तेईस
बताइए ना,
था उसका बैग सौ सौ रुपए
महीने में,
उसका मकसद बताइए बांटने का।
में।
देखिए हमारे मिश्रा जी, मैं थोड़ा सा आपको बड़े धैर्य से सुन रहा था, माफी
हम्म। हम्म।
हाँ सुनाइए।
चाहूंगा, मुझे दूसरे चैनल पे जाना है इसलिए मैं ज्यादा झगड़ नहीं पाऊंगा आपसे। हमारे मिश्रा जी अभी एक बात कह रहे थे कि हमारे टैक्स का पैसा लोगों को फ्री दे दिया जाएगा, तो निश्चित तौर पे मैं आपको थोड़ा सा जागृत करूंगा, जागरूक इंसान हूं।
हम्म। हम्म।
इस देश में दो टैक्सेस चलते हैं, एक डायरेक्ट टैक्स चलता है, एक इनडायरेक्ट टैक्स चलता है। डायरेक्ट टैक्स से कहीं ज्यादा इनडायरेक्ट टैक्स सरकार को प्राप्त होता है। तो एक बात मैं आपको बहुत ढंग से बता दूं कि इनडायरेक्ट टैक्स का जरूर इस देश का गरीब किसान, नौजवान सब उसका हकदार है, दे रहा है, तो उसको भी हक बनता है कि सरकार दे। और मैं कहूंगा मिश्रा जी से,
तो ये सिर्फ बताने से नहीं होगा ना,
नहीं तो आप टैक्स
इसी तरह जब
इसे
ली, एक मिनट नैन्सी,
एनपीए हो
बताने से नहीं होगा,
आप टैक्स लगाओ
जाते हैं लाखों करोड़ों
इसको
ही मत ना,
को टैक्स
आप
अगर
उस पर भी
बताने से
टैक्स लेके फिर उसी को
ज़रूर चर्चा किया करें।
कुछ नहीं होने वाला।
वापस करना है तो आप टैक्स मत लगाओ, आप बोलो मैं टैक्स हटा दूँगा।
किसी को, गरीबों को अगर कुछ मिलता है तो ये कोई मैं उत्तर प्रदेश और उत्तर भारत या भारत के परिप्रेक्ष्य में नहीं कह रहा हूँ।
ये तो वही बात हो गई, आप टैक्स लगाओगे फिर उसी को दोगे। ये कौन सी सर इकोनॉमी हो गई कि आप टैक्स लगाओ और फिर उसी को दो?
मिश्रा जी प्लीज़ थोड़ा सा थोड़ा सा काहे के लिए आप बीजेपी की तरह अधीर हो जा रहे हैं?
एक बार सुन लेते हैं। हम्म।
मैं आपको बता रहा हूँ। अरे सुनिए तो इनडायरेक्ट टैक्स भी और कोई ये आपके देश में नहीं है, तमाम सारे विकासशील देशों में और विकसित देशों में भी इस तरह की पॉलिसीज़ लागू हैं।
हाँ। <coughs> बोलिए मनोज यादव जी।
जो वहाँ पे गरीब हैं, जो वहाँ पे बेरोजगार हैं, उनके लिए भी तमाम तरह की सरकार की तरफ़ से लोक कल्याणकारी और जो ज़्यादा गवर्नमेंट पे भार देती हैं, वो सारी स्कीम्स हैं। अमेरिका की तुलना कर लीजिए, वहाँ क्या सिस्टम है? अगर सात साल कोई नौकरी करता है और वहाँ की सरकार अगर सात साल के बाद किसी को बेरोजगार कर देती है या उसको नौकरी नहीं दे पा रही है तो सात साल तक उसको उसको सैलरी देती है गवर्नमेंट वहाँ पे। इस तरह के नियम है।
AK मिश्रा जी कुछ बोलना चाहते हैं इस पे।
तो ये बात कहना कि हमारे देश में इस तरह की बातें नहीं हो सकती, ये भ्रमक है। इस देश के उद्योगपतियों के
ठीक है ठीक है,
हाँ।
एनपीए पे कोई चर्चा नहीं करता, किसी के टैक्स का
लेकिन लेकिन देखिए सवाल मनोज यादव जी
मैं बता रहा हूँ, मैं
पैसा गलत जगह नहीं
तब आ जाता है सामने
बता रहा हूँ, मैं बता रहा
जाता है, इस
कि जब आप
हूँ,
पे भी चर्चा होनी चाहिए।
सत्ता पे नहीं होते हैं तभी इस तरह की बातें की जाती है कि उस कंट्री में ऐसा होता है और इस कंट्री में ऐसा
मैं बता रहा हूँ, मैं अभी बता रहा हूँ।
हमने
सुनिए, ये
होता है।
बेरोजगारी भत्ता दिया,
हाँ।
कंपैरिजन की बात कर रहे हैं, सुनिए,
हमने कन्या विद्याधन
नहीं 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 नहीं,
मुझे मुझे
दिया, हमने
बिल्कुल नहीं।
पता नहीं,
महिलाओं को पेंशन दिया,
आपने वादे किए होंगे या किए
मैं बता रहा हूँ ना जरा
हमने
होते तो जनता आपको मत
इकोनॉमी के,
लैपटॉप दिया, हमने
देती।
नैन्सी मुझे जरा इकोनॉमी के पैरामीटर पे इनके वादों को परखने दीजिए।
एक्सप्रेस वे बनाया, हमने दोहरीकरण की
दोनों
हाँ।
50 सड़कें बनाई, हमने इसमें मेट्रो
सरकारों की पक्ष विपक्ष की मैं बात कर रहा हूँ।
नहीं, हम ये भी
चलवाई,
सुनिए मनोज यादव जी सुनिए,
समझेंगे कि बीजेपी के लिए कितनी बड़ी चुनौती है घोषणा पत्र।
हमने गरीबों की मदद की, हमने बुंदेलखंड में अनाज दिया, हमने उनको खाने
मुझे पता नहीं आपने अमेरिका और इन सब जगहों की बातें की।
दोनों साथ बोलेंगे तो कुछ समझ नहीं आएगा।
रहने के लिए आवास दिया,
मनोज यादव जी, आपको रोकना
नहीं बोलने दीजिए,
हमने पीने के
चाहूँगी।
बो, बोलने दीजिए।
पानी की व्यवस्था बुंदेलखंड में की।
वो एक्चुअली वो विपक्ष का इकोनॉमिक कॉन्सेप्ट बता रहे हैं, समाजवादी पार्टी का जो इकोनॉमिक कॉन्सेप्ट है इन्होंने बता दिया अमेरिका में ऐसे होता है।
हम किसी चीज़ से भागने वाले लोग नहीं हैं। मैं धन्यवाद कहूँगा, चूँकि मुझे दूसरे चैनल पे जाना है नैन्सी जी, मैं माफ़ी चाहूँगा कि
अरे साहब आप देखो अमेरिका की पॉपुलेशन
चलिए वापस वापस
मेरे पास समय
हमसे
आप दोनों के पास
इतना ही था।
वन थर्ड है और वहां की जीडीपी हमसे छह गुना ज्यादा है।
आऊँगी। मेरे सहयोगी जो है ममता चतुर्वेदी, AK MISHRA जी, एक बार फिर से आपकी तरफ आना चाहूँगी, आपका रुख करूँगी। घोषणा पत्र को लेकर जब भी हम बात करते हैं, किसी भी पार्टी घोषणा पत्र क्यों ना हो, तब देखा जाता है कि बड़े-बड़े वादे हो जाते हैं, बड़ी-बड़ी बातें हो जाती है, लेकिन जनता अब समझदार हो गई है, ये भी समझना होगा।
नहीं बिल्कुल, मैं आपको बताऊं, अभी आप देखिए कई जगह ऐसे, देखिए हर इलेक्शंस में बड़े-बड़े घोषणा पत्र होते हैं और सारे घोषणा पत्र ऐसे होते हैं कि लोगों के दिमाग पे ऐसी हैमरिंग ये लोग करते हैं कि आदमी को लगता है कि अरे अब तो मैं तुरंत लखपति बन गया।
हम्म। हाँ। हम्म।
पहले भी ये होता था, इंस्टेंट बेनिफिट जो मिलता है आदमी के दिमाग को जो प्रभावित करे, वही अभी भी है।
हम्म।
देखिए प्रैक्टिकल में जब आप जाते हैं तो मैं ये नहीं बोल रहा हूं कि ये असंभव है।
हम्म।
अभी देखिए मनोज तिवारी, मनोज जी, मनोज यादव जी जो बोल रहे थे अमेरिका की इकोनॉमी, ब्रिटेन की, अरे साहब पता नहीं समाजवादी पार्टी की इकोनॉमिक्स आप, आपने पढ़ी है कि मनोज यादव की है।
हम्म। हम्म।
अमेरिका की इकोनॉमी आप देखो जो वो देती है, पॉपुलेशन वन थर्ड है हमसे, तीस पैंतीस करोड़ चालीस करोड़ है।
हाँ।
उनकी इकोनॉमी ट्वेंटी ट्रिलियन है, हमारी थ्री ट्रिलियन की है। आप ये देखो सात गुना ज्यादा उनके पास हमारे पास पैसा है और गरीब उनके यहाँ हमारे कंपेरिजन में बहुत कम है।
हम्म। हम्म।
आप कैसे करेंगे? देखिए, और ये सस्टेनेबल ग्रोथ नहीं होता है। सस्टेनेबल ग्रोथ का मतलब ये होता है कि पूरे सोसाइटी को, पूरे देश को, एक एक नागरिक को एक ऐसा प्लान बनाया जाए कि वो अपने पैर पे खड़ा हो अपना भरण पोषण कर सके और देश और प्रदेश के लिए भी कंट्रीब्यूट करे।
हाँ।
ये विजन होना चाहिए गवर्नमेंट का।
हम्म।
इसीलिए मैं इसको ये बोलता हूं कि ये जितने घोषणा पत्र हैं दो महीने के लिए हैं और जो इन्होंने पांच साल के वादे किए हैं वो सारे काम ये दो महीने में ही पूरा कर देंगे। बस इनको चुनाव जीत जाने दीजिए, उसके बाद अगर किसी पत्रकार ने इनसे पूछ लिया, इनकी पार्टी में किसी ने पूछ लिया, तो शायद ये उसको फांसी पे चढ़ा देंगे।
हम्म। ठीक है। ठीक है।
कोई जवाब देने वाला नहीं है। बीजेपी भी यही कर रही है। मनोज यादव जी तो खुद ही बोलते हैं हम इनसे पूछ रहे हैं ये बता ही नहीं रहे।
हाँ।
अरे कोई जवाब देने वाला नहीं मिलेगा इन सब चीजों पे।
लेकिन इस बीच AK MISHRA जी, आ, कुछ ऐसे वादे जो वादे पहले भी थे वो वादे अब भी हैं। बात की जाती है सोशल इकॉनमी की, तो उन वादों का क्या है? ये वादे हैं, वादों का क्या ये यही समझें, या फिर जब वादे जब चुनाव आएंगे तब रख दिए जाएंगे, नाम बदल दिया जाएगा, एक दूसरे पे आरोप लगा दिया जाएगा, चुनौती दे दी यहाँ पर राहुल गांधी ने पीएम मोदी को भ्रष्टाचार को लेकर मुझसे जिक्र जो है इस पर बहस करें, तो ये ऐसे मुद्दे भ्रष्टाचार को लेकर मोदी सरकार कहती है कि हमारी सरकार में कोई भ्रष्टाचार नहीं हुआ और वो कहा जाता है कि कांग्रेस में बहुत भ्रष्टाचार हुआ था। इन मुद्दों पर जो है बहस करना क्या समझें? क्या जनता को लोक लुभावन वादों के जरिए आप बरगला सकते हैं या ये सच में कांग्रेस के लिए अच्छा है?
मैं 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 नैन्सी बता रहा हूं। नहीं नहीं नहीं, देखिए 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 क्या होता है, बात सब भ्रष्टाचार वगैरह की कर रहे हैं ना, मैं सारी पार्टियों की बात करता हूं।
हाँ। हाँ।
इन लोगों का घोषणा पत्र घोषणा पत्र न हो के अपने आप में, या ये लोग जो वर्बल वादे करते हैं चुनाव में, अपने आप में आप ये समझ लो कि सबसे बड़ा जो है भ्रष्टाचार का पुलिंदा होता है, ये घोषणा पत्र नहीं होता है।
हम्म। हम्म।
और मैं प्रूफ कर दूंगा, पूछे कैसे। अपने आप में आप ये समझ लो कि सबसे बड़ा जो है भ्रष्टाचार का पुलिंदा होता है, ये घोषणा पत्र नहीं होता है।
हम्म।
और मैं प्रूफ कर दूंगा, पूछे कैसे।
हम्म।
आपने अपने घोषणा पत्र में या वर्बल कहीं पे भाषण देते हुए बोला कि हम ये कर देंगे, हम वो कर देंगे, अगर आप उसको फुलफिल नहीं कर पाए तो ये भ्रष्टाचार ही तो हुआ। ये पॉलिटिकल इमोशनल ब्लैकमेलिंग करके आपने जो है वोट ले लिया।
चलिए वापस वापस आपके पास आऊंगी, एक एक रिएक्शन लेना चाहूंगी मैं। चलिए वापस हम लौटते हैं अपने अपने डिबेट के ऊपर। अगर सर मैं इसको समझूं, अगर जो बात की गई है गरीबी पर वार बहत्तर हजार रुपए, पांच साल में ट्वेंटी परसेंट जो है गरीबों को तीन लाख साठ हजार रुपए दिए जाएंगे। अगर देखा जाए तो कितना प्रेशर हो जाएगा हमारी इकोनॉमी पर? जीडीपी ग्रोथ की हम बात करते हैं, उसको लेकर कैसे समझें हम इसको, इसकी बारीकी को आप समझाएं जरा।
नहीं, इसके बड़े ताने ता, ताने बाने होते हैं। आप देखिए, आप एक ग्लोबल इकोनॉमी का एक हिस्सा है।
हम्म। हाँ।
आप ये देखिए, आप इसको ऐसे देखिए, आपका बैंक बैलेंस होता है, आपने कुछ पैसे उसमें से फ्री में उड़ा दिए, गरीबों को मदद देना चाहिए, मैं ये मना नहीं कर रहा हूं, लेकिन इसका कॉन्सेप्ट को समझिए।
हम्म। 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 हम्म।
आपका बैंक बैलेंस कम हुआ, आपको लोन नहीं मिलता है, आप ग्लोबल इकोनॉमी में हो, आपने ये पैसे अगर फ्री में दे दिए, मैं क्यों इसको चुनावी जुमला बोल रहा हूं, आपने डायरेक्ट पैसे दे दिए।
हाँ।
सबसे पहले तो मेरा क्वेश्चन सारी पार्टियों से ये है, नहीं नहीं सुनिए मैं बता रहा हूं, पहला क्वेश्चन तो ये है, जब जनता से ही पैसे लेके वापस जनता को कैश में देना है तो इतनी नौटंकी क्यों कर रहे हो?
तो ये खोखला वादा है सिर्फ, आप ये मानेंगे? हम्म। सिर्फ आप ये मानेंगे?
नहीं नहीं सुनिए मैं बता रहा हूं, पहला क्वेश्चन तो ये है, जब जनता से ही पैसे लेके वापस जनता को कैश में देना है तो इतनी नौटंकी क्यों कर रहे हो?
हम्म।
ताकि बीच में जो नेता लोग हैं वो अपना जुगाड़ कर सके, खा पी सके।
हम्म। हम्म।
आप टैक्सी मत लगाओ ना उनसे। मैं बोलता हूं आपको जनता को राहत देनी है, चाहे उनको सरकार कैश दे या आप टैक्स हटा दो चीजें सस्ती हो जाएंगी।
हम्म। हम्म।
इकोनॉमी का फंडा तो ये भी है ना। लेकिन ये नेताओं का अपना एक पॉलिटिकल इकोनॉमिक्स होता है। नैन्सी, मैं आपको बताऊं, जो
सर रोकना चाहूंगी, मुख्तार अब्बास नकवी क्या कुछ है सुन लेते हैं।
तक उन्होंने नहीं किया, न कर पाए हैं, न करेंगे, वो दिखाने की कोशिश करनी जा, की जा रही है। इसलिए जो है वो इसमें मैं तो मानता हूं न कोई उमंग है न कोई तरंग है। कांग्रेस की जो एक कटी पतंग है उसकी साधने की कोशिश।
हूँ। लेकिन एक बात बताइए, क्या आप हिंदुस्तान की जनता को मूर्ख समझते हैं?
हम्म। हम्म।
आपने 1950 से आपके 2014 तक बीच में आपने 55 साल शासन किया। हर लोकसभा चुनाव के समय में आपका नारा आता था गरीबी हटाओ, लेकिन
तो बीजेपी की ओर से मूर्ख समझा गया था, पंद्रह लाख रुपए देने का दावा किया गया था, वादा किया गया था।
नहीं नहीं नैन्सी, इनको बोलिए हम नहीं समझते हैं, आप लोग मूर्ख समझते हैं जनता को, नेता लोग।
उन की अमीरी बढ़ती थी, वो देश की जनता ने देखा। और देश की जनता को जब चौदह।
हम्म वापस आपके पास आऊंगी के मिश्रा जी, क्या समझे हम? क्योंकि एक तरफ तो अभी कहा कांग्रेस की ओर से प्रतिक्रिया आई ना, आपने भी देखा कि छह हजार रुपए आप प्रति माह प्रति माह देंगे, प्रति वर्ष देंगे, हम तो प्रति माह देने वाले हैं। तो जनता के सामने एक भाई एक सवाल आ गया है कि मेरी समस्या को समझने के लिए दे रहे हैं, क्योंकि घोषणाएं तो उन्होंने भी की थी, घोषणा इन्होंने भी की है, हालांकि वो बात अलग है कि दो दो हजार रुपए पहुंच चुके हैं। तो क्या जो वो पहुंच चुके हैं उसका असर होगा या इस वादे का अवसर होता हुआ दिखाई देगा?
नैन्सी
हम्म
नैन्सी देखिए क्या है, मैं आपको बताऊं, अभी आपने ये मुख्तार अब्बास नकवी जी बोल रहे थे ना, ना कोई उमंग है ना कोई तरंग है।
हाँ।
मैं बोलता हूं सारी पार्टियों की तो अब की बार मुझे लगता है ना कोई उमंग है ना कोई तरंग है, बस कटी पतंग है चुनाव में।
हम्म हम्म
देखिए होता क्या है कि अब जनता को सारे नेताओं ने, सारी पार्टियों ने इतना मजाक बना लिया कि अब जनता भी इन चीजों को समझ चुकी है। भाई पहले भी पैसे नहीं आए, अभी भी नहीं आए।
हम्म
मैं बोलता हूं मुझे जरा अर्थशास्त्र जो इकोनॉमी होता है अर्थशास्त्र, उसके हिसाब से समझा दे कोई पार्टी।
हम्म हम्म
पॉलिटिकल इकोनॉमिक्स के हिसाब से सब कुछ पॉसिबल है। बहत्तर लाख हजार नहीं बहत्तर लाख रुपए भी पॉसिबल है हर दिन देने के लिए, लेकिन वो प्रैक्टिकली वाइबल नहीं होता है।
हम्म हम्म हम्म
आपकी आपकी कमाई सौ रुपए है, आप एक हजार रुपए कहां से खर्च कर लोगे, या मेजर पार्ट एक चीज कैसे आप खर्च कर लोगे?
हाँ हम्म हम्म
सवाल ये है, देखिए जनता अब की बार जो मुझे लग रहा है ना, किसी के भी उस पे जो है वादों पे जो है उसको बहुत सीरियसली नहीं ले रही है।
हाँ।
कोई भी जीते कोई भी हारे वो दूसरी चीज है। देखना ये है जनता आपकी बार डिसीजन कैसे लेगी। इन वादों से तो रीझ करके मुझे नहीं लगता है जनता डिसीजन लेगी।
हाँ।
पहली चीज, बीजेपी ने दो हजार रुपए एडवांस में खाते में डाल दिए किसानों के।
हम्म
साठ परसेंट किसान है इंडिया की पॉपुलेशन का देखा जाए, इतने बड़े वोट बैंक को उन्होंने प्रभावित किया।
हम्म हाँ।
एक किसान जिसके पास दो पांच हेक्टेयर जमीन है, पांच सौ रुपए महीने में उसका घर भी चल जाएगा, चौका भी चल जाएगा, दवा दारू भी हो जाएगी, खेत के लिए कीटनाशक भी आ जाएगा, बीज भी आ जाएगा, मजदूरी भी, ट्रांसपोर्टेशन भी, बिजली का बिल, सारी चीजें हो जाएंगी।
हम्म
देखिए क्या इकोनॉमी है इन सरकारों की, इन नेताओं की।
हम्म
पांच सौ रुपए में इतना बड़ा, जो वो भी तीन पांच सौ रुपए महीने का, पांच सौ रुपए महीने में एक फैमिली इन्होंने किसान की पूरी चला दी।
हम्म
देखिए इसी को मैं बोलता हूं कि घोषित रूप से वोटों की खरीद फरोख्त, ये होता क्या है इनडायरेक्ट वे में।
हाँ।
अगर ये कानूनन जुर्म है कि चुनाव के टाइम पे आप पैसा देके अगर खरीदते हो वोट, जो खबरें आती हैं कि इन्होंने इतना पैसा दिया वोटरों को, वो गलत है।
हाँ। हम्म।
तो मैं बोलता हूं ये सरकारी तौर पे खुलेआम करना, सरकार के खजाने का चुनाव के पहले आप कोई ऐसा बजट बना दो, एक प्रोविजन बना दो, एक पाइपलाइन आपने संविधान का फायदा उठाते हुए और मोरल्टी को ताक पे रखते हुए आपने कर दिया, तो ये संवैधानिक तरीके से मैं बोलता हूं कि वोटों की ये खरीद फरोख्त हो रही है। इलेक्शन कमीशन को इस पर रोक लगाना चाहिए।
हम्म।
कहीं कुछ नहीं होने वाला है, सारी चीजें वैसे ही चलेंगी। देखिए, एक दिल्ली की सड़क है, आप फेरारी ले लो तो क्या उसको 500 किलोमीटर पर घंटे की स्पीड से आप दौड़ा पाओगे?
हम्म। हम्म।
सिस्टम की कैपेसिटी एक होती है। हमारे यहाँ जो देश है उसमें जो रिसोर्सेज है, चाहे मैन पावर हो चाहे पैसा हो, उसकी एक कैपेसिटी है।
हाँ।
उस सिस्टम को डिफीट करके देखिए, थोड़ा बहुत एक दो परसेंट ऊपर नीचे हो सकता है, दस परसेंट भी जीडीपी हो सकती है, ग्यारह परसेंट भी हो सकती है, पास्ट में हुआ भी है, अगर कोई चैलेंज करेगा तो मैं दिखा दूंगा।
हम्म।
ग्यारह परसेंट हाईएस्ट जीडीपी इंडिया में रिकॉर्ड हुई है, हो सकता है, लेकिन वो लॉन्ग टर्म में होता है, सस्टेनेबल नहीं होता कि आपने केवल घोषणा पत्र में दे दिया कि हम भारत को सोने की चिड़िया बनाएंगे और चुनाव जीत के आए तो एक महीने में भारत जो है सोने की चिड़िया बन गई।
हाँ। ठीक है, तो आप किस तरह से ले रहे हैं?
ये पॉसिबल है कहीं?
क्या ये घोषणा पत्र कांग्रेस के लिए अच्छा साबित हो सकता है? किस किस तरह से?
नहीं, ये चुन नहीं, देखिए ये साबित होगा, इसका इंपैक्ट पड़ेगा।
हाँ।
देखिए, इसका पहला इंपैक्ट पड़ेगा।
हम्म।
मैं पहले एक चीज बोल दूं, इसको बोलते हैं चुनावी मयूर नृत्य, इसको बोलते हैं चुनावी मयूर नृत्य।
हम्म। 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 हम्म।
जैसे जब मेघ आते हैं ना, तो मयूर जो है अपने पंख फड़फड़ा के सारे रंग दिखाते हुए नृत्य करते हैं।
हम्म।
ये नेताओं के लिए अब सावन का सीजन आ गया है, अब ये नेताओं का मयूर नृत्य हो रहा है।
हम्म।
ये तरह तरह के इनके रंग बिरंगे जितने इनके पंख है ना, ये सब फैलाएंगे।
हम्म। चलिए, ममता ममता।